Free focused and fantastic classes. मैं doctor Anand Pradikshit, retired assistant commissioner, retired treasury officer, retired professor etcetera. Content based, syllabus based videos की श्रृंखला में आज मैं आपको एक निबंध लिखवा रहा हूँ। वीडियो को आगे पीछे करके आराम से लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट ज़रूर करिए। कमेंट करने से आपकी रिफ्लेक्स क्षमता बढ़ती है, यानी त्वरित जो रिएक्ट करने की क्षमता है वो बढ़ती है। इसको मेंटल रेडीनेस कहते हैं। मेंटल रेडीनेस बढ़ती है। कमेंट में नमस्ते, नमस्कार, प्रणाम, धन्यवाद की ज़रूरत नहीं है। मेरी प्रशंसा भी नहीं, गुरुजी बहुत अच्छा वीडियो बनाया, इसकी भी ज़रूरत नहीं है। जो मैंने कंटेंट दी है उस कंटेंट से रिलेटेड कुछ लिखिए, तब मैं आपको तारीफ करूंगा और आशीर्वाद आपको दूंगा। मेरा आशीर्वाद प्रणाम करने से नहीं मिलता है, मेरा आशीर्वाद कंटेंट से संबंधित कमेंट करने में निश्चित रूप से मिलता है, और जब वो मिलता है तो आपको सफल होने से कोई रोक नहीं सकता। चलिए, आज के निबंध का शीर्षक है सृजनात्मकता का स्वरूप, नेचर ऑफ CREATIVITY, सृजनात्मकता का स्वरूप। मैं हिंदी में लिखाऊंगा लेकिन इंग्लिश टर्म्स बीच बीच में बताता जाऊंगा। सृजनात्मकता जन्मजात भी होती है, अर्जित भी होती है। प्राचीन अनुभवों पर आधारित, नवीन ज्ञान पर आधारित और सीखने की कला पर आधारित सृजनात्मकता मनुष्य में पाई जाती है। मैं शॉर्ट में बता रहा हूं, इसको विस्तार से आप लिख सकते हैं, निबंध बारह सौ शब्दों का लिख सकते हैं बड़े आराम से। सृजनात्मकता में विविधता पाई जाती है, वैरायटी। सभी व्यक्तियों में विभिन्न प्रकार की तथा विभिन्न श्रेणी की सृजनात्मकता पाई जाती है। सृजनात्मकता, CREATIVITY, केवल कुछ चुने हुए व्यक्तियों तक ही सीमित नहीं रहती, ये धीरे-धीरे बहुत से व्यक्तियों तक पहुंचती है, उन्हें प्रभावित करती है और उनके अंदर आ जाती है।
ये मत बड़ा प्राचीन है कि सृजनात्मकता केवल कुछ ही व्यक्तियों में पाई जाती है और ईश्वरीय देन है और सभी लोग इसका लाभ नहीं उठा पाते। आज ऐसा नहीं है। सृजनात्मकता के लिए क्लासेस होते हैं, आर्ट्स के क्लासेस, कला के विद्यालय हैं, कला की कक्षाएं होती हैं और बहुत सी सृजनात्मकता सीखने की, क्रिएटिविटी सीखने के लिए तमाम सारी कक्षाएं होती हैं और लोग उनमें से सीख कर निकलते हैं। ईश्वरीय देन का सिद्धांत अपनी जगह सही है। कुछ लोगों में ईश्वरीय देन होती है, जन्म से होती है, लेकिन सृजनात्मकता सीखी भी जा सकती है, ये भी निश्चित है। पुरानी धारणाओं को अब सही नहीं ठहराया जा सकता और आजकल एक विशेष विचारधारा प्रचलित है जिसमें कहा जाता है कि सृजनात्मकता सब में होती है, किसी में ये दबी हुई होती है तो उभर आती है, किसी में ये उभरी हुई होती है दिखाई देती है, किसी में ये बहुत कम होती है और किसी किसी में ये शून्य से थोड़ी ही अधिक होती है। तो हम कहते हैं कि उसके अंदर कोई सृजनात्मकता नहीं है। सृजनात्मकता किसी जाति, किसी धर्म, किसी वर्ग, किसी संप्रदाय या किसी जेंडर की धरोहर नहीं है। ऐसा नहीं है कि ये किसी पर्टिकुलर जाति में होती हो या स्त्रियों में ही होती हो या पुरुषों में ही होती हो या किसी वर्ग में होती हो या किसी धर्म के लोगों में होती हो, ऐसा नहीं। जैसे लोग अक्सर कह देते हैं कि एक धर्म विशेष के लोग कारीगर ज़्यादा होते हैं, उनके अंदर वो उस प्रकार की क्रिएटिविटी पाई जाती है जैसा कारीगरों में पाई जाती है, मूर्तिकारों में, शिल्पकारों में। ऐसा नहीं है, सभी धर्मों के लोगों में ये पाई जाती है। ये बात अलग है कि जब एक एक विशेष धर्म के लोग उसको अपनाते हैं तो उनको इमिटेट करते हुए पूरा संप्रदाय बन जाता है, एक पूरा ग्रुप बन जाता है। तो देखने में लगता है कि उस धर्म के लोगों में ये क्रिएटिविटी ज़्यादा है, क्योंकि वो लोग उस व्यवसाय में लगते चले जाते हैं, उनका पैतृक व्यवसाय बन जाता है। तो ये बात है। अब इसके अलावा सृजनात्मकता में विभिन्न शील गुण पाए जाते हैं, जैसे निरंतरता, कंसिस्टेंसी, नमनीयता, फ्लेक्सिबिलिटी, विस्तारण, सबको समा लेने की प्रवृत्ति, मौलिकता, समस्याओं के प्रति संवेदनशीलता, परिहास प्रियता, ये बहुत ज़रूरी है। सेंस ऑफ ह्यूमर, विट जिसे कहते हैं, विट, ये बहुत ज़रूरी है। अगर आप बहुत गंभीर किस्म के आदमी हैं, लौकी जैसा मुंह लटकाए रहते हैं, तो ज़िंदगी में कुछ कर नहीं सकते। थोड़े विनोद प्रिय होइए, परिहास प्रिय होइए, थोड़े विटी होइए, सेंस ऑफ ह्यूमर आपके अंदर होना चाहिए।
जो CREATIVITY है, it is different from wisdom. ये बुद्धि से भिन्न है। बुद्धि की योग्यताएं अलग हैं। कोई गुणा भाग बहुत अच्छा कर सकता है, कोई फिजिक्स में बहुत शार्प हो सकता है, कोई केमिस्ट्री में बहुत शार्प हो सकता है, कोई गणितज्ञ हो सकता है, लेकिन हो सकता है उसमें CREATIVITY ना हो। आजकल डॉक्टर्स को और इंजीनियर्स को भी CREATIVITY सिखाई जाती है, मानव मनोविज्ञान भी सिखाया जाता है, समाजशास्त्र भी पढ़ाया जाता है, जिससे CREATIVITY विकसित हो सके। कला के विषयों में CREATIVITY विकसित होने की संभावनाएं ज़्यादा होती हैं। तो ये बुद्धि से भिन्न है। विज्ञान के विषयों में बुद्धि है और कला के विषयों में रचनात्मकता है, CREATIVITY है। क्रमिक उदय, ग्रेजुअल राइज होता है। सृजनात्मकता में ग्रेजुअल राइज होता है, यानी धीरे धीरे ये बढ़ती है। इसके अंदर विकासशीलता, इसीलिए इसका एक गुण है, डेवलपिंग नेचर होता है इसका। ये सामान्य दशाओं में यदि गॉड गिफ्टेड है तो बड़ी जल्दी ही दिखाई देने लगती है, प्रारंभ में ही ये विशेषता है इसकी। और अगर गॉड गिफ्टेड नहीं है तो व्यक्ति इसको सीखता है। अब कुछ चीज़ें नहीं सीखी जा सकती हैं तो नहीं सीखी जा सकती, उन्हें छोड़ देना चाहिए। अब जो मैं बता रहा हूँ वो आपको लिखना नहीं है निबंध में, मैं थोड़ा समझा रहा हूँ। जैसे मैंने हारमोनियम बजाना सीखा हुआ है, मुझे तानपुरा बजाना भी आता है, बट प्रैक्टिस छूट गई उन्नीस सौ छाछठ में। उन्नीस सौ चौंसठ, पैंसठ, छाछठ, sixty five, sixty six, sixty seven, तीन साल मैंने सीखा कक्षा छः, सात, आठ में। अब उसके बाद प्रैक्टिस ख़त्म हो गई। अब मैंने एक दिन केसियो बजाना सीखना चाहा पाँच साल पहले, और मैंने सोचा कि एक धुन आशिकी टू के गाने की मैं निकाल लूँ इसमें। मुझे वो फिल्म बड़ी, फिल्म के गाने बड़े पसंद हैं, फिल्म तो ज़्यादा अच्छी नहीं लगती। मैंने बहुत कोशिश की, मैं नहीं निकाल पाया, मुझे केसियो बजाना नहीं आया। हारमोनियम के सारे गामा पादानी सा बड़े अच्छे से बजा लेता हूँ, लेकिन इसके वो जो सी डी ई एफ मुझे समझ में नहीं आए, मेरे दिमाग में नहीं बैठे। तो सृजनात्मकता ज़रूरी नहीं कि सीख ही ली जाए। अब लिखने वाली बात, ये समझाने वाली बात थी, तो अब लिखें, आवश्यक नहीं कि सृजनात्मकता सीखी ही जा सके। कभी-कभी सृजनात्मकता व्यक्ति विशेष से उतनी संबंध, उतने संबंध स्थापित नहीं कर पाती जितने स्थापित होने चाहिए। अतः व्यक्ति विशेष किसी विशेष सृजनात्मकता के क्षेत्र में कुछ विशेष कार्य नहीं कर पाता, ऐसे में उसे वो क्षेत्र छोड़ देना चाहिए और नए क्षेत्र आजमाना चाहिए।
सृजनात्मकता चिंतन संबंधी योग्यताओं का विकास अन्य योग्यताओं के विकास से भिन्न प्रकार से करती है। सृजनात्मकता जो होती है वो सृजनात्मक चिंतन संबंधी योग्यताओं का विकास अन, अलग तरीके से करती है, अन्य योग्यताओं का विकास अलग तरीके से होता है। आप गणित अलग तरीके से सीखते हैं, लेकिन ड्राइंग बनाना, पेंसिल आर्ट अलग प्रकार से सीखते हैं। एग्जाम्पल दे सकते हैं आप निबंध में, अगर बड़ा निबंध है, छोटा निबंध है तो नहीं दे सकते। सृजनात्मकता को मापा जा सकता है। परीक्षाएं होती हैं, कला की परीक्षाएं होती हैं, संगीत की परीक्षाएं होती हैं, इंस्ट्रूमेंट बजाने की परीक्षाएं होती हैं, तो सृजनात्मकता को मापा जा सकता है। सृजनात्मकता का विकास जीवन में विभिन्न पहलुओं से संबंधित है। जीवन के बहुत से पहलू होते हैं। एक व्यक्ति मल्टी क्रिएटिव हो सकता है, एक व्यक्ति मल्टी क्रिएटिव हो सकता है। सृजनात्मकता बुद्धि से एक भिन्न फैकल्टी है, ये बताया मैंने, विजडम से अलग है। किंतु ये देखने में आता है कि जो बच्चे सृजनात्मक चिंतन रखते हैं वे बुद्धि की दृष्टि से प्रतिभाशाली होते हैं। सृजनात्मकता के कारकों पर शिकागो विश्वविद्यालय में एक अध्ययन हुआ जिसमें कुछ परिणाम निकाले गए, जिसमें यह पाया गया कि कुछ छात्र हाई इंटेलिजेंस कोशिएंट वाले बहुत क्रिएटिव थे, हाईली क्रिएटिव थे। शिक्षकों ने भी जो हाईली इंटेलिजेंट छात्र थे उनको हाईली क्रिएटिव बनाने में अपना जी जान लगा दिया। जो लोग मिलनसार थे, जिनमें सेंस ऑफ ह्यूमर था, वो ज़्यादा क्रिएटिव थे। जिनका हाई आईक्यू था उन्होंने जल्दी सीखा, जिनका लो आईक्यू था उन्होंने जल्दी नहीं सीखा। सृजनात्मकता के अलग-अलग स्तर होते हैं। पांच टेलर ने 1955 में ये बताए हैं, T A Y L O R. अभिव्यंजक सृजनात्मकता, एक्सप्रेसिव क्रिएटिविटी, इसमें स्किल्स, ओरिजिनलिटी और क्वालिटी इतनी महत्वपूर्ण नहीं होती जितनी की प्रक्रिया, यानी कि प्रकट होती है सृजनात्मकता, एकदम दिखाई देती है, सीधे सीधे प्रकट होती है। दूसरी होती है प्रोडक्टिव क्रिएटिविटी, इसमें कलात्मक और वैज्ञानिक उत्पाद शामिल किए जाते हैं, यहाँ पर कुछ ना कुछ प्रोडक्शन होता है। ये लिवलीहुड के लिए भी इस्तेमाल की जा सकती है, यानी आजीविका के लिए, व्यापार के लिए, व्यवसाय के लिए। एक होती है इनोवेटिव, आविष्कारशील, नवाचारी सृजनात्मकता। इसमें क्रिएटिविटी किसी एस्टेब्लिश फील्ड की बजाय किसी नए फील्ड में होती है, एक बिल्कुल नया फील्ड, जैसे रेत पे चित्र बनाना, बर्फ के फर्नीचर बनाना, एक होती है मॉडिफाइड क्रिएटिविटी, इसमें कुछ एग्जिस्टिंग चीज़ों का रूपांतरण किया जाता है। कोई क्रिएटिविटी पहले से चली आ रही है, जैसे फर्नीचर बनाना है, उसमें कुछ नया क्रिएटिव किया गया, तो इसको कहते हैं मॉडिफाइड क्रिएटिविटी। और एक होती है ओरिजिनेटिव, पूर्णतया बिल्कुल नई मान्यताओं का विकास, बिल्कुल सब कुछ नया, ये आविष्कार जैसी ही होती है। आविष्कार में बिल्कुल ऐसी नई चीज़ होती है इनोवेटिव क्रिएटिविटी में जो पहले नहीं है। ओरिजिनेटिव में क्या होता है, कुछ ओरिजिनेट होता है, कुछ नया होता है, बिल्कुल वैसा ही होता है, लेकिन कोई भाव नया होता है, भूमि वही होती है, ज़मीन वही है, लेकिन भाव नया है, इस तरह का। ये भी मॉडिफाइड क्रिएटिविटी टाइप ही होती है, थोड़ा थोड़ा फ़र्क है सभी में। तो सृजनात्मकता पर मैंने आपको एक निबंध बताया, इसी प्रकार के निबंध आप लिखिए। मेरे पेड क्लासेस में सैकड़ों निबंध हैं जो मैंने पूरे डिक्टेट किए हैं, पूरे निबंध, ऐसा नहीं सिनॉप्सिस दे दी हो, पूरे पूरे निबंध डिक्टेट किए। फाउंडेशन बैच में भी बहुत निबंध बताए गए हैं। फाउंडेशन बैच केवल प्री का बैच नहीं है, मेंस आंसर राइटिंग भी है उसके अंदर, और उसके अंदर जो जी एस फोर पेपर के बारे में बहुत कुछ है, और थर्टी नाइन थाउजेंड का बैच है फ़िलहाल आज की डेट में, तो आप वो ले सकते हैं। Thank you.